कोरोना वायरस महामारी ने पूरे देश को प्रभावित कर दिया है। इस महामारी से बचने के लिए लोगों को बाहर नहीं निकलने की सलाह दी जा रही है। ऐसे में लोग अपने सभी कामों को घर में ही रहकर कर रहे हैं। वहीं छात्र इन दिनों Online क्लास के माध्यम से पढ़ाई कर रहे हैं। कुछ इसी तरह Online क्लास करने के लिए एक छात्र रोजाना पहाड़ पर चढ़कर पढ़ाई कर रहा है। गांव में नेटवर्क नहीं होने की वजह से इस छात्र को रोजाना पहाड़ों पर चढ़ना पड़ता है। दरअसल राजस्थान के रहने वाले इस छात्र का नाम हरीश है। हरीश का गांव जिला मुख्यालय से 20 किलोमीटर की दूरी पर है। कोविड 19 की वजह से Online क्लासेस चल रही हैं, लेकिन हरीश के गांव में कोई मोबाइल का नेटवर्क नहीं आता है। ऐसे में हरीश रोजाना दो किलोमीटर दूर पहाड़ों पर चढ़कर सुबह आठ बजे से दोपहर एक बजे तक 40 से 45 डिग्री के तापमान पर Online पढ़ाई करता है। इतनी परेशानियों का सामना करने के बाद भी हरीश का मनोबल अभी भी बहुत ऊंचा है। पढ़ाई के प्रति हरीश के लगन और मेहनत को देखते हुए मशहूर क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग मदद के लिए आगे आए हैं। इसकी जानकारी वीरेंद्र सहवाग ने खुद अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से दी है। हरीश बाड़मेर के पचपदरा स्थित जवाहर नवोदय विद्यालय में कक्षा सातवीं का विद्यार्थी है। कोविड 19 की वजह से इन दिनों Online क्लास चल रही हैं, लेकिन हरीश के गांव में मोबाइल में नेटवर्क नहीं रहता। हालांकि हरीश ने यह तय किया कि वो किसी भी तरह Online क्लास जरूर अटेंड करेगा। इसके लिए वो रोजाना पहाड़ों पर चढ़कर पढ़ाई करता है। हरीश के पिता वीरमदेव बताते हैं कि आज भी ग्रामीण इलाकों में नेटवर्क की समस्या है, जिसकी वजह से बच्चों की पढ़ाई में बाधा आ रही है। सरकार को नेटवर्क ठीक करा देना चाहिए ताकि कोरोना काल में भी ग्रामीण इलाकों के बच्चे शिक्षा से वंचित ना रह सकें। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।